लोगों के बीच में गए तो उन्होंने बड़ा प्यार और आशीर्वाद दिया। जो वर्तमान में विधायक है उनके कामों से नाखुश थी तो उसी के वजह से उनका टिकट। आधी विधानसभा की मैं सेवा निगम पार्षद के रूप में जनता नाराज़ थी यहाँ पर विधायक के कामों से।
मीडिया इंडस्ट्री में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।
राजधानी दिल्ली में विधानसभा चुनाव बेहद नज़दीक है। ऐसे में आम आदमी पार्टी ने दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। दूसरी लिस्ट में आपको बता दें कई नए चेहरे हैं और कई जो मौजूदा पार्षद हैं उनको ही मौका दिया गया है। आम आदमी पार्टी ने विधानसभा में उम्मीदवार बनाया है। विधायक के रूप में आम आदमी पार्टी के विधायक उम्मीदवार जनकपुरी से मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं Praveen Kumar, जो पहले पार्षद भी थे और अभी मौजूदा पार्षद भी हैं। स्वागत है पहले आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आपके चैनल के माध्यम से मैं हमारे नेता अरविंद kejriwal जी का विशेष तौर पे धन्यवाद करना चाहता हूँ। और तमाम हमारे जितने भी सीनियर लीडर्स हैं उन्होंने जो विश्वास और प्यार मुझ पर दिखाया है मैं उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। एक विधायक प्रत्याशी के रूप में जो विश्वास इस समय पे उन्होंने दिखाया वो मतलब बहुत मेरे लिए मतलब बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी।
प्रवीण जी, अभी तक आप पार्षद थे, जिम्मेदारी छोटी थी वार्ड के हिसाब से, लेकिन अब विधानसभा की तैयारी में है, कैसे मानते हैं अपने आप को, चैलेंज मानते हैं?
देखिए, चैलेंज तो होता है जब एक वार्ड में और एक विधानसभा में फ़र्क होता है। वार्ड का इलाका छोटा है और विधानसभा का इलाका बड़ा है, बट चैलेंज के लिए मैं तैयार हूँ पहले से भी, क्योंकि दो दो बार निगम पार्षद के रूप में, और मेरा तो लगभग आधा मतलब वार्ड जो विधानसभा जो है उससे मैं निगम पार्षद के रूप में सेवा कर चुका हूँ पहले से। पहले सीतापुरी से मैं काउंसलर था, वो इलाका कटा इस बार तो नया इलाका आया, नए इलाके में लोगों के बीच में गए तो उन्होंने बड़ा प्यार और आशीर्वाद दिया, जबकि काफ़ी बीजेपी डोमिनेटेड इलाका मेरे इसमें जोड़ा गया था। बीजेपी ने प्लानिंग की हुई थी कि मतलब इसको हराना है इस बार किसी न किसी तरीके से चुनाव, बट फिर भी लोगों ने बहुत प्यार और आशीर्वाद दिया नए इलाके ने और पहले से ज़्यादा वोटों से जिता के भेजा है। तो लगभग आधी विधानसभा की मैं सेवा निगम पार्षद के रूप में कर चुका हूँ। अब पार्टी ने जो विश्वास दिखाया है एक विधायक प्रत्याशी के रूप में और जनता के बीच में जाऊंगा और कोई चैलेंज नहीं है, पहले सेवा की है, अब आगे भी सेवा करेंगे विधानसभा की।
आम आदमी पार्टी से विधायक राजेश ऋषि यहाँ पर थे, दो बार के विधायक रहे हैं। जनता ये जानना चाह रही है कि आखिर इस बार क्या कुछ रहा जिससे उनकी टिकट कट गई, कारण क्या रहा?
देखिए, वो जनता इस बार जो टिकट दी गई है वो पूरा प्योरली सर्वे के ग्राउंड पे दी गई है। जनता से लोगों ने मतलब पार्टी ने सर्वे में पूछा कि आपका कामकाज कैसा है विधायक का, तो निश्चित तौर पे जनता नाराज़ थी यहाँ पर विधायक के कामों से। अरविंद kejriwal के काम से हम सब मतलब जनता जो है वो खुश है काफ़ी, बट जो वर्तमान में विधायक है उनके कामों से नाखुश थी तो उसी के वजह से उनका टिकट काटा गया है।
लेकिन जब आप जनता के बीच में जाएंगे तो अपने कामों को लेकर ही जाएंगे, तो आप कैसे सामना करेंगे जनता का? जब काम ही नहीं किया आपके विधायक ने तो आप कैसे स्वीकार करेंगे उसको?
देखिए, काम नहीं किया तभी पार्टी ने बदला है ना।
तो जनता के लिए तो एक अरविंद kejriwal जी का चेहरा है और उन्होंने जो वर्तमान में विधायक उन्होंने काम नहीं किया, इसीलिए उनका टिकट काटा गया है, नए आदमी को मौका मिला है। तो मैं उनको विश्वास दिलाऊँगा कि मैंने जैसे निगम पार्षद के रूप में सेवा की है, उसी तरीके से आप लोगों की विधानसभा में सेवा करूँगा। और अरविंद kejriwal जी तो निश्चित तौर पर पूरी दिल्ली की सेवा कर रहे हैं और दिल्ली की जनता अब तैयार है उनको चौथी बार मुख्यमंत्री बनाने के लिए।
आम आदमी पार्टी एक है, चेहरे बस बदले हैं, क्योंकि आप भी आम आदमी पार्टी से पार्षद रहे हैं दो बार के। ऐसे में कामकाज को लेकर जब सवाल उठता है तो जनकपुरी में कई सारी जनसमस्या है जिसको लेकर आज भी जनता परेशान है। जब आप उनके पास जाएंगे तो विधायक जी की वो नाकामी गिनवाएंगे आपके पास, तो कैसे अपने आप को चैलेंज मानते हैं?
देखो, जो चैलेंजेस आएंगे उसको भी फेस करेंगे और जनता की अगर कोई बात सामने आएगी तो मेरे पास अपनी पर्सनल टीम है सब चीज़ों की, चाहे वो सीवर की हो चाहे पानी की समस्या है। देखो, विधायक के तौर पे ज़्यादातर जो समस्याएं है वो सीवर और पानी की कई जगह मुझे सुनने को मिली है। तो मेरे पास पर्सनल टीम है और आ, कुछ चीज़ों पे मैंने पहले से ही काम करना स्टार्ट कर दिया था, तो उनको चैलेंजेस हम लोग बनने नहीं देंगे, वो बहुत स्मूथली काम होगा। एक्चुअली क्या है, वो पुराने जो विधायक है हमारे, उन्होंने लोगों के बीच में जो है ना गए नहीं है, लोगों से बात नहीं सुनी है। तो लोगों की बात सुनोगे, जाओगे तो निश्चित तौर पे ना समाधान हो जाते हैं। कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर। लोगों के पास जाओ, बातचीत करो, काम उनके करवाओ, बहुत छोटे छोटे काम है। और वही काम अगर हमको नहीं करवा सकते हैं तो उससे बड़ा मतलब दुर्भाग्य मैं नहीं मानता कोई होगा।
आपके अपोजिशन में एक ऐसा चेहरा जो अभी पोस्टर में सामने आ रहा है, हालांकि अभी डिक्लेयर नहीं हुआ पार्टी के तरफ से, बीजेपी का एक ऐसा चेहरा जो विधानसभा में अभी उन प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं, आशीष सूद, क्या मानते हैं अगर वो उनका डिक्लेयर हो जाता है तो आपके लिए चैलेंजेस बड़ा होगा?
देखिए, उनका नाम है ना उनकी पार्टी में बड़ा हो सकता है, उनके ना ऊंची दुकान फीके पकवान वाली बात है। जनकपुरी में उनका कोई ग्राउंड नहीं है, जीरो ग्राउंड है। बहुत नाराज़गी है, मतलब मुझे लगता है कि जैसी विधायक हमारे नाराज़गी है ना, मुझे लग रहा है उससे ज़्यादा नाराज़गी आशीष सूद से है। बीजेपी का एक एक कार्यकर्ता उनसे नाराज़ है और जनता उनसे नाराज़ है। उनका बोलने का व्यवहार सबसे बड़ा जो है, जो मतलब एरोगेंट नेचर उनका है, वो मतलब बहुत ज़्यादा मतलब लोगों को पता लगा है। और पिछली बार भी चुनाव वही लड़े थे और लगभग पंद्रह हज़ार वोटों से हारे, तो मुझे लग रहा है इस बार कम से कम पच्चीस तीस हज़ार वोटों से चुनाव हारने जाएंगे अगर वो आएंगे तो।
अंतिम सवाल आपसे, विधायक राजेश ऋषि की टिकट कटने के बाद क्या समर्थन मिलेगा आपको?
अब मैं तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने हमेशा उनका समर्थन किया है कार्यकर्ता के रूप में। नाराज़गी अपनी जगह है, जब पार्टी की बात आती है तो हमारे लिए सबसे पहले kejriwal जी है। तो kejriwal जी के अलावा हमारे पास कुछ नहीं है। हम लोग kejriwal जी का चेहरा देखते हैं और kejriwal जी के नाम पे हम सब समर्थन करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि उनका भी समर्थन मिलेगा।
तो ये थे मेरे साथ विधायक उम्मीदवार विधानसभा में आपको बता दें Praveen Kumar जनकपुरी विधानसभा से। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार जनकपुरी की सियासत कौन करता है और कौन किस पर भारी होता है, ये तो वक्त तय करेगा। वीडियो जर्नलिस्ट मनीष के साथ उदय हिंदुस्तानी, UDAY BHARAT NEWS, Delhi.
Media industry में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।